प्रदेश के मुखमंत्री योगी आदितनाथ ने शनिवार को अपने सरकारी आवाज से नफसरजित BSL-2 प्रयोकशालाओं का लोकारपन किया योगी सरकार ने राज में कोरोना की अधिक जाच करने के लिए BSL-2 लैब को तयार करवाया है बता दें कि योगी आदितनाथ ने विश्व जनसंक्या दिवस के मौके पर बात करते हुए कहा कि प्रदेश में जनसंक्या का घनत्व और जन्म दर देश की तुल्ला में काफी ज्यादा है इसका प्रभाव मात्री और शिशु मृत्यूदर पर देखा जा सकता है इसलिए राज में जननी सिशु सुरक्षा कारकरम प्रदान मंतिरी सुरक्षित मात्रत अभियान और अन योजना व्यापक पैमाने पर संचालित की जा रही है हम सर इस बात को जानते हैं कि सकल जनसंक्या खनेत्व का प्रभाव स्यसु गर्दुदर और मात्री मिर्दुदर पर जुड़ा हुआ है स्वाभाई गुट सेहा जो हम उत्तर प्रदेश की बात करते हैं कि प्रदेश में तिनसंक्या का जो घनत्व है और प्रदेश में सकल जन्दर देश की तुलना में अगर हम देखें तमाम उपायों के बावजुद भी ये भी भी काभी ज़्यादा है अगर देश के अंदर इस कानपार दो तसम्लब दो है तो तर प्रदेश में दो तसम्लब साथ तक जाता है इसका प्रभाव शिसू मृतुतर पर भी और मात्री मृतुतर पर भी इस पस्ट दिखाई देता है तीन वर्सों में एक प्रियास किये गए लेकिन उन सत्प्रियासों कि बाद जूत इस बात को मैसूस किया जाता रहा है कि ब्यापक जागुरुपता के मात्यम से हम प्रतेएक नागरिक के मन में या भाव जागुरुद कर सकें कि जनसंख्या इस्थरी करण के मात्यम से हम प्रतेएक नागरिक को स्वस्थ और इस सुंदर भरिवार की और अग्रिसर कर सकते हैं कि उस ब्यापक जागुरुपता कारिक्रम की दिस्से आज का या दिवस अत्यन्त महत्यकून है कोविड-19 की चुनोदियों के बीच स्वास्ते विभाग ने ये कारिक्रम आयुचित किया है मैं इसके लिए स्वास्ते विभाग को हिर्दै से तन्यबाद देता हूँ और बधाई भी देता हूँ पिसले कुछ समय से पनी कारिक्रम प्रारम भुए है जिन कारिक्रमों के मात्यम से हम प्रदेश के अंदर मात्री मृत्युदर को और शिसुब मृत्युदर को नियंतित कर सकते हैं और इस दिस से अलीक जो कार्यक्रम केत्र और प्रदेश सरकार के द्वारा प्रारंब किये गए हैं इसमें जन्नी सुरक्सा यूजना है जन्नी सिसु सुरक्सा कार्यक्रम प्रधानमंत्री सुरक्सित मात्रित्वावियान प्रधानमंत्री मात्री बंदना यूजना ये सभी व प्रियाफक पैमाने पर संचालित हो रहे हैं इसके साथ ही हम लोगों ने प्रदेश के अंदर जो कालिक्रम प्रारंब किये हैं और कालिक्रमों की श्रिंखला में प्रदेश में सिसु मृतुदर को नियंतित करने के लिए 1820 न्यूबॉर्ण केर कॉर्णर 180 न्यूबॉर्ण इस्टेपलाइजेशन यूनिट 82 शिक न्यूबॉर्ण यूनिट के स्थापना प्रदेश के अंदर भी है 53 चन्पदों में 170 मोबाइल मेडिकल यूनिट संचाली थे जिनके माध्यम से फरवरी 2020 तक 20,58,000 से दिख लाभारतियों को OPD के माध्यम से सेवाएं प्रदान की गई प्रदेश में कम्भीर रोग्यों के लिए 250 एडवांस लाइज सपोर्ट एडवॉलेंस संचाली थे हैं जिनमें माध्य 2020 तक 2,1,000 से दिख रोग्यों को यह जोई लाइज सपोर्ट एडवॉलेंसे से इनका लाभ प्रदान किया गया है 102 एडवॉलेंस की 2,270 यूनिट हमारे पास क्रिया सील है मई 2020 तक 3,85 तीन करोर पिच्चासी लाख लाभ रव्यों को इस सेवा के माध्यम से लाभ वानित किया गया 208 एडवॉलेंस की सेवा जो 200 की संख्या में प्रदेश में हैं क्रिया सील हैं मई 2020 तक 1,48 लाख लाभारतियों ने इसका लाभ उठाया है प्रदेश में 242 सामदाइक स्वास्त केंद्रों पर टेली मेडिसीन पर 321 सामदाइक केंद्रों पर तेली रेडियोलोजी सेवाये भी प्रदेश केंदर उपलत हैं यानि इस कारिक्रम को प्रभावी धंसे आगे बढ़ाने के लिए प्रदेश सरकार ने जो कदम उठाये हैं नीद्यायूग ने आठ एस प्रेसलर्ट इस्टिक मनाए हैं इसमें मात्रि मिर्तुदर और सिस्व मिर्तुदर के बारे में प्रदेख मा इस जन्पदों की समिक्सा होती है और उन जन्पदों में इसमें कमी लाने के लिए जो प्रियास प्रारम होए हैं उसके बहुत आज़ती पैणां भी हम सब के सामने देखने को प्राप्त होए हैं पूर्वी उत्तर ब्रदेश के जो 38 जन्पद बैक्टर बॉंड डिजीज से प्रभावी थी इन से प्लाइटिस से और भी तमाम ऐसी बिमारियां की जिसकी चपेट में आकर के और समय तमाम नौजाज सीशू या फिर बच्चे उसकी चपेट में आकर के और समय कालकल्वित होते थे ब्यापक पैमाने पर जो कारिकरम चले उसका पैणाम था कि 90 गेसली तक हमने मिर्टुदर को नियंतित करने में सफलता प्राम्त की और आज का दिन इसले भी महत्तोपुण है जंसंख्या विस्टों जंसंख्या दीवस के साथ ही आज स्वास्ते विभागने कोविड-19 को प्रभावी अंकुष लगाने के लिए लिए दिकत चार माहा से जो कारिकरम प्रारंब किया उसकारिकरम की स्रिंखला में मुझे याद है जब कोविड-19 का पहला केस उत्तरप्रदेश में आया था तब उत्तरप्रदेश में हमारे पास एक भी लैप नहीं की जहां पर हम टेस्टिंग कर सके है इसके बाद जब एक प्रक्रिया आगे वड़ी तो केजी एम्यू में जब हम लोगों ने इस चंपता का विकास किया तो पहले चर्ण में किवा साथ टेस्ट प्रभी दिन करने की चंपता का विकास हो पाया और कल तक के आंकड़े हैं कि उत्तर प्रदेश में 38,000 टेस्ट प्रतिदिन करने की चंपता उत्तर प्रदेश में भारत सरकार की सयोग से आधनिय प्रधानमंत्री जी के माज़िदर्सन में आज चंपता विक्सित की है और आज में प्रसंता है कि जिन 6 कमिस्टनरी में हमारे पास कोई टेस्टिंग लैब नहीं थी उन 6 कमिस्टनरी की 7 कमिस्टनरी में टेस्टिंग लैब BSL 2 की लैब को आज एक साथ हम उत्त घाटन करने जा रहे हैं जहां पर हम लोग आज से वहाँ पर टेस्टिंग की छंता भी हम लोग विक्सित करने में और वहाँ पर सैंपल लेकर के कोविड नाइंटीन की जाज करने की एक सुविधा वहाँ पर उन कमिस्तनी मंडलिये चिकित सालियों में उपलब्त हो चुकी है इसके साथ ही आज और कल दो दिन के लिए प्रदेश में एक विसेस अभ्यान प्रारभ भुगवा है और मुझे लगता इसे हमें अपिने जीवन का हिससा वनाना चाहिए कुछ जीचें इसी हैं जिसको समझने किया हो सकता है जैसे ना लेटे हैं इतने भी हर कारिक करम की सुभारंब का हम किस रूप में कर दें जाते हैं दीप प्रजोलन कर लेते हैं अच्छा है दीप बारतिय संस्कृति में ज्यान का पतीक है हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेडित कर दी है लेकिन देश काल और प्रस्तिती को भी हम सब को समझना होगा देखना होगा और खास तोर पर कोविड-19 के खत्रों से बचाने के लिए इसी सभागार में सामाजने जिनों में जब कारिकरम करते थे तो 100-100-500 लोग एक साथ बैठ जाते थे आज हम सीलित संख्या में लोग बैठते हैं क्योंकि हमें मादूल है कि हमें पोविड के संकर्वन को भी रोकना है लेकिन साथ साथ अपने कारिकरम को भी संचालित करना है इसलिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते वे हर एक विक्तिस का पालन कर रहा है उस प्रोटोकॉल को फॉलो करते वे हम आगे बढ़ रहे हैं लेकिन हम लोग जब बैढ़ते हैं तो अक्सर इस बात को ध्यान में नहीं देते कि हम दीप प्रजुलन करेंगे तो सभागार में सेंसर लगे होंगे पदा लगा फायर ब्रिकेट की गाड़ियां दोड़े चले आ रही हम यहां दर बैठे हुए बाहर से पानी की बोचा रहे हैं अंदर फेंक रहे हैं और छोड़ी घड़ी वाते हैं जिसको ध्यान में रखना होगा कि हम लोगों को वर्दमान में उत्तर प्रदेश कोविट 19 के प्रारंब होने के बाद किस प्रकार की प्रस्तियों को ज्हिला है और सफलता पुरुवक प्रदेश चुनौति से हम लोगों ने उसका मुकादला करते वे सफलता पुरुवक हम बाहर निकले हैं और प्रदेश की 24 करोड जंता को एक सुरक्सित मावोल देने में हमें सफलता प्राप्त हुई इस समय हमारे सामने एक नया चैलेंज है और वह चैलेंज है एक तरफ COVID-19 के संक्रमन को रोकना दूसरा बरसात के अत्यथिक बरसात को देखते वे जितने भी विसानुजनित में वारिया हैं संचाली रोग हैं इन सभी प्रकार के संचाली रोगों को भी प्रभावी टन से इ इसकी रोग ठाम करने की ही जिससे हम लोगोंने आज सेकंड सटर्डे ता सेकंड सटर्डे और संडे दोनों को उप्योग हमने किया क्योंकि सरकारी कारले ज्यादा तर बंद होते हैं और ज्यादा तर बंदी के दोरान हम लोग इस बात को ध्यान में रख करके कि कारले बंद का एक पिसेश अभ्यान प्रदेश के अंदर चला ले हैं दूसरा सर्विलांस टीम के कठन के मात्यम से मेडिकल स्क्रिनिंग की ब्यापक विवस्था रैपिट टेस्ट के मात्यम से प्रतेख सस्पेक्टेट केस की चांच करना और फिर कोविट हॉस्पिटल में उनकी विवस्था की गई है वहां पर उन्हें ये विवस्था दे सकेंगे तो काफी हद तक मिर्टु दर को नियंतित करने में हमें सफलता प्राप्त हो सकती है और मैं धन्य बात दूंगा कि सभी समंदित विवागों ने गरामे विकास और पंचायती राज ने नगर विकास ने स्वांस्ते और चिकिस्ता सिक्साने अन्य सभी समंदित विवागों ने इस पूरे कारिकरम के साथ जोड़कर के इसको सफलता पुर्वक आगे बढ़ाने का कारिक किया है हम सब जानते हैं कि कोविड-19 से आज हम सुरक्सित हैं इसलिए क्योंकि आगरे प्रभानमंत्री जी जीने समयबत दंसे जो निर्णे लिया और उसको प्रभावी दंसे देश केंदर लागahu करने का पेड़ा रहा कि दुनिया के इंदर जो हम देखते हैं कि कि अकेले अमेरिका के अंदर अमेरिका की कुलाबादी कुल 33 करोड है और वहाँ पर संक्रमान और वहाँ पर मिर्टू दोनों को देखते हैं तो अकेले अमेरिका में मिर्टू 1,35,000 से दिखुई है और भारत के अंदर जब हम इस बात को देखते हैं तो समय से लेकर ठैसले का पेड़ाम क्या होता है कि देश की आवादी 135 करोड होन के बावजूद भी भारत में कैसे प्रभावी इस पर मियंतन किया है यह इस बात को दिखाता है कि भारत जैसे इसाल आवादी के देश में मौत के आंक्रे अमेरिका में जहां 1,35,000 करोड करता है वहीं भारत में कुले 20,000 तक है यानि यह समय से लेकर फैसले आई इतनी बड प्रभावी को बचाने का कारे प्रभानमस्त्री मोधी जी के समय से लेकर फैसले के कारण हुआ और इसलिए छोड़ी-छोड़ी बातों को ध्यान में रख करके हम प्याबक पैमाने पर मिर्टुतर को नियंतित कर सकते हैं चाहिए वहाँ COVID-19 से हो या किसी भी बैक्टर बॉ है मिस्टर जनसंख्या दिवास के अउसर पर हम एक स्वस्त समाज की इस्तापना के लिए एक नए सिरे से प्रियास करें आम जनको जड़नोग करके इस दिसामें नए सिरे से प्रियास के जाने क्या हो सकता है साथ-साथ COVID-19 के दोरान में दोरान भी इन चनोतियों से जूस्ते वे भी या तमाम प्रकार की बैक्टर बॉर्ट डिजीज के लिए ये समय अत्यांत समितन सील माना जाता है उस दिससे भी ये कारिक्रम अदम अमारे आगे बढ़ रहे हैं ये सारे कारिक्रम एक साथ आगे कर भाएगा इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से विश्व जन संख्याद दिवस के अउसर पर पुरे प्रदेश वास्यों को घरदे से बढ़ाई देता हूं हम उत्तर प्रदेश की सकल जन्वतर को भी रास्तिय और सथ से कम लाने में क्या प्रियास कर सकते हैं इसके त्यापक जन जागरण के प्रहत अभ्यान को प्रते एक संख्याद तक प्रते एक परिवारत तक पहुंचाने की आउस सकता है लेकिन साथ साथ कोविड-19 और किसी प्रकार की संचारी रोग से बचाओ करने के लिए भी हमें एक प्रहत अभ्यान का हिस्सा बनना चाहिए इस लोगार्पित की जारी है एक अच्छा प्रियास हुआ है आज की दिन पर स्वास्ते विवा के कह सकता है कि हमारे प्रदेश के 18-18 कमिस्णरी में हमारे पास कोविड-19 की जांच करने के लिए टेस्टिंग लैब है और हमारा प्रियास अब सेकंड फेस में होगा कि हर जन्प के इंदर मिंदू बनाया है और हर मेडिकल कोडेज जो गौवर्मेंट के दारा संचालित है वहां पर प्येसल 2 और प्येसल 3 लेबल की जो टेस्टिंग लैब बनानी की जो कारवाई यूद दस्तर पर वहां पर बनी भी हैं बन भी रही हैं मैं इसके लिए इन दोनों विभ जाने के लिए अब अंतर्वी भागेस समयों के मत्रिम से बहतर प्रणाम दाने में सफलों के आप सब के प्रति मेरी सुपकामना है धन्यवाद चाहिए उत्तर प्रदेश और बिहार की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल दा यूपी हेडलाइन्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं